मा बगला मुखी धाम नस्दीक लमा पेंट चौंक पर स्थित्गुल मोहर सिटी के धाम के संस्थापा के एवं संचालक नवजीत भादवाज की अधक्षिता में मा सिक शुरंखला बद संपूर्ण फल्दाई मा बगला मुखी हवा नियाग्य करवाया गया सबसे पहले पंडेत अविनाश कौतम एवं पंडेत पिंटु शर्मा ने विदिवत पूजन उपरांग मा बगला मुखी के निमित माला जापकर मुख्या यजमानों से पूजा अर्चना के बाद हवा नियाग्य में अहूतियां तलवाई इस मौके पर नवजीत भादवाच ने कहा है कि जो मनुश्य कल्यूगी राक्षर से बचकर भगवान का जब तब पाठ पूजा वसिम्रन करेगा वही भगवान के प्रतीस मर्पित हो सकता इस अफसर पर मनीश शर्मा, गौरफ कोली, एड़ोकेट राजकुमार, रजिंदर कत्याल, बलजंदर सेंग, समीर चोप्रा, नवीन, अमर्जीत सिंग, गोपाल, माल पानी, विकरांत शर्मा, संजीव शर्मा, राकेश महाजर, अमरेंदर शर्मा, मानव शर्मा, बावा ख बगला मुखी जिदे दर्बार, जो की बगला मुखी ताम दे नाल प्रसिद है, जो की गुल्मोर सिटी नजदीक लमा बेंड चौंक दे विक स्थित्मा दे भवे मंदर चाज, मासिक हवन यगेदा आजिजन किता गया, जिड़ा की हर महीने आखरी रववार नो किता जंद है, एस संपूरन फल दाई हवन यगेदे विच, बहुत दूरों दूरों आईया संगता ने, महामाई दे दर्बार्च हाजवी लगा के हवन यगेदे अहुतियां डालियां, और अपने ते अपने परवार लई, सुख समरिदी लई, शरीरिक नरोगता हर पासों जित, और जनियां वी आदियां वी आदियां उनना दे नाश दे लई, हवन यगेदे अहुतियां पाईयां, साठी पितां बरा माँ भगला मुखी दे चरणा जबारं बार, एही अरदास बेंती है कि माँ अपने पगतां दे उत्ते, शीरवात दे मेर पर याहत रखो, और ऐस तना ही परिवार्दी सुक समर्दी दी कामना दे लई, माँ दे चरणा जाके अरदास बेंती करो, और अपने याँ चोड़ियां खुशियां नल पार के लेके जाओ,